नमस्कार, आप bihar samvaddata देख रहे हैं और मैं आपके साथ आशुतोष उपाध्याय। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार की राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं की पोल खोलते हुए कहा है कि नीतीश कुमार को पता था कि 2024 में लोकसभा का चुनाव जीतने के बाद भाजपा सबसे पहले उन्हें मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटाती है और हटा के कहती कि अब हमारा मुख्यमंत्री होगा। अब भाजपा की मजबूरी लोकसभा के चुनाव तक है। ये जो प्रशांत किशोर हैं वो कहते हुए नजर आए, जहां प्रशांत किशोर ने ये कहा कि लोकसभा में भाजपा एक बार जीत कर आ जाती तो उनकी सरकार दिल्ली में बन जाती, फिर उनको bihar के मुख्यमंत्री के पद से हटा देती। नीतीश कुमार ने अनुमान लगाने के बाद बीजेपी का साथ छोड़कर महागठबंधन की व्यवस्था बना ली ताकि 2025 तक मुख्यमंत्री के पद पर बने रहें। वहीं फिर नीतीश कुमार ने कहा कि अगला चुनाव तेजस्वी यादव के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। लोगों को ये समझ नहीं आ रहा है वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं। तो वही नीतीश कुमार बिना सोचे समझे कुछ नहीं बोलते हैं। नीतीश कुमार को ना तेजस्वी से प्यार है, ना कभी वो RJD के समर्थित हो सकते हैं। अपने पूरे जीवन में bihar की वर्तमान व्यवस्था के हिसाब से आगामी चुनाव नहीं होंगे। आगामी दोनों चुनाव कब होंगे ये नहीं पता, लेकिन bihar में जो आज की व्यवस्था है उस तर्ज पर नहीं होगा। फिलहाल कौन नेता या दल किधर भागेगा ये कोई नहीं जानता है। आज जो व्यवस्था है उसमें 7 दल एक हो रहे हैं। अगले चुनाव से पहले आप देखेंगे इसमें बड़ा परिवर्तन आएगा। इसकी झलक आपको दिख भी रही होगी। जो प्रशांत किशोर हैं वो कहते हैं कि महागठबंधन को 2015 में हमने बनवाया है, तो मैं जानता हूं कि इसको बनाने में क्या समस्या है, इसे चलाने में क्या परेशानी आती है, कितना समय प्रयास करना पड़ता है। फिर वहीं 2015 में 3 दलों का जो महागठबंधन था उसे मैंने ही बनवाया था। आज वो 7 दलों का महागठबंधन है। तो वही प्रशांत किशोर ने कहा है कि 2015 में जो महागठबंधन बना था उसमें लालू नीतीश कुमार कितने बार मिले थे, ये जो प्रश्न है वो प्रशांत किशोर पूछ रहे हैं। उसके बाद नीतीश कुमार ने महागठबंधन क्यों बनवाया इसको समझने की फिलहाल ज़रूरत है। मुझे दिल्ली में मिले थे जहां उन्होंने मुझे खुद महागठबंधन बनाने उसमें शामिल होने को कहा था। ये प्रशांत किशोर का बयान था जो वो हमेशा अभी जो जन सुराज की जो पद यात्रा है वो करते हुए bihar में अलग अलग जगहों पर नजर आ रहे हैं और उस दरमियान वो नीतीश कुमार समेत भाजपा के तमाम लोगों को वो लपेटते हुए नजर आ रहे हैं, वो किसी को नहीं छोड़ रहे हैं। फिलहाल जो नीतीश कुमार हैं उन पर वो कटाक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। वो एक इनडायरेक्ट रूप में ये कहना चाहते हैं कि नीतीश कुमार अपनी कुर्सी कभी नहीं छोड़ सकते हैं, वो जहां फ़ायदा देखेंगे वो उस तरफ चले जाएंगे। ये जो है प्रशांत किशोर है वो पॉलिटिकल जो रणनीतिकार होते हैं उसमें से एक माने जाते हैं और आईपेक जो अपनी कंपनी है उसका भी संचालन करते हैं अलग अलग देश के कोनों में। अब देखने योग्य बात यह है कि क्या जन सुराज जो है उससे उभर कर अपनी पार्टी का निर्माण करते हैं और उसके बाद से bihar की राजनीति में एक अलग रुख और एक अलग पहचान बनाते हैं कि नहीं। और नीतीश कुमार को लेकर उन्होंने अपनी बयान स्पष्ट की, जो अपनी बातों को रखा है फिलहाल जनता के सामने। आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, हमारा फेसबुक पेज लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।